आज का हमारा मोटिवेशनल कोट है, असफलता सफलता से भिन्न नहीं है, बल्कि असफलता सफलता का ही एक पार्ट है। तो हमें असफलताओं को सफलता की ओर बढ़ने वाली स्टेप्स के तौर पे लेना चाहिए। इस तरीके के सकारात्मक सोच के साथ हम सुनिश्चित ही सफल हो सकते हैं। ओके, तो इस तरीके की पॉजिटिव थॉट्स के साथ हम आज का एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। तो आज है 16 अगस्त 2022, बुधवार का दिन है और जो फर्स्ट न्यूज़ है आज वो है कि बिहार के अंदर नया कैबिनेट बनाया है, उसके अंदर 31 मिनिस्टर्स इंडक्ट किए गए हैं। जो मिनिस्टर्स इंडक्ट किए गए हैं, बीजेपी आरोप लगा रही है कि वो काफ़ी ज़्यादा उनका जो बैकग्राउंड है वो क्रिमिनल बैकग्राउंड है। तो हमारे लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है इस चीज़ को जानना कि जो क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स है वो आज उसका स्टेटस क्या है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स होता क्या है? तो participation of criminals in politics is known as criminalisation of politics. और ये प्राइमरली होता क्यों है? क्योंकि there is a nexus between politicians and criminals, criminals and politicians के बीच में नेक्सस होता है, इस वजह से ये क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स होता है। तो यहाँ पे अभी सुप्रीम कोर्ट ने, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली अमिकस क्यूरिया अपॉइंट किया था सुप्रीम कोर्ट ने हेल्प करने के लिए special court to fast track cases MP और एमएलए के जो खिलाफ जो होते हैं वो। तो उसमें पाया गया कि four nine eight four criminal cases चल रहे हैं, है ना, इस दिसंबर एक दिसंबर 2021 तक, ठीक है, हमारे लेजिस्लेटर्स के खिलाफ। तो ये अपने आप में एक मतलब कि सैड पिक्चर है पूरी, ठीक है। This trend highlights the increasing instance of the criminalisation of politics. अब आपका जाओ ये देखना है हमको, अमाइकस क्यूरिया वर्ड का मतलब होता है friend of the court, is someone who is not a party to a case and may or may not have been solicited by a party. तो मतलब ये पूरी तरह से फ्री है, एक तरह से बोल सकते हैं, इंडिपेंडेंट है। And who assist a court by offering information, expertise and bearing on issue of the case, ठीक है। तो इस तरह से ये अमाइकस क्यूरिया के बारे में हमने देख लिया है। अब हम नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ प्रोसीड करते हैं। तो जो अगली न्यूज़ है वो है Chinese trekking vessels reach Sri Lanka port. तो चाइना के जो ट्रैकिंग, चाइना के जो ट्रैकिंग वेसल्स हैं वो पोर्ट पहुंच चुके हैं श्रीलंका के पोर्ट के ऊपर। तो इसको काफ़ी अपोज किया गया इंडिया के द्वारा, यूएस के द्वारा। तो उसको फिर चाइना ने बोला कि आप गलत ही अपोज कर रहे हो, तो उसके रिगार्डिंग ये न्यूज़ है। तो यहाँ पे रिगार्डिंग हमारे लिए इतनी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं हो जाती है, इसके रिगार्डिंग हम एक दो हमारे काम की चीज़ें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देख लेते हैं। तो एक तो होता है United Nations Convention on the Law of the Sea, ये क्या है? तो you UN clause है, ये also called it the Law of the Sea Convention और Law of the Sea Treaty भी बोला जाता है। ये इंटरनेशनल एग्रीमेंट है, ठीक है, जो कि एस्टेब्लिश करता है a legal framework for all marine and maritime activities. तो जून 2016 में 167 कंट्री जो थी एंड यूरोपियन यूनियन इसका पार्ट था। तो आप इसके बारे में और आगे जाके पढ़ सकते हो, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आज जो वर्ल्ड ऑर्डर चल रहा है और जिस तरह से वर्ल्ड ऑर्डर के अंदर ब्रीच किया जा रहा है रूल्स को, है ना, नेविगेशन के लॉज को जैसे ब्रेक किया जा रहा है, ठीक है, तो इस वजह से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसको आप डीपली एनालिसिस इसका आप कर सकते हो, इसको पढ़ सकते हो आप। अब हम नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर चलते हैं और जो नेक्स्ट न्यूज़ है अजरबैजान आर्मेनिया कॉन्फ्लिक्ट, तो काफ़ी लॉन्ग टाइम से ये इशू चल रहे हैं और बार बार ये सामने आते रहता है अजरबैजान और आर्मेनिया वाला कॉन्फ्लिक्ट जो है। तो पहले हम इसको मैप में देख लेते हैं। तो आपका जो अजरबैजान है वो यहाँ पे है, आर्मेनिया है। अभी जो रिसेंटली क्लैशेज हुए हैं वो इस प्लेस के ऊपर हुए हैं। और यहाँ पे जो ये रीजन है ये आपका जो है अजरबैजान जो है आर्मेनिया के, के आसपास है, लेकिन अजरबैजान इसको कंट्रोल में करता है इसको, नाक्चिवियन ऑटोनॉमस रिपब्लिक को। वहीं पे ये है नागोर्नो करबाख रीजन। तो नागोर्नो करबाख रीजन है, इसका यदि मैं स्टेटस बताना चाहूँ तो कुछ किस तरीके का है कि यहाँ पे जो एथनिसिटी है वो है आर्मेनियन एथनिसिटी, ठीक है। यहाँ पे जो एथनिसिटी है वो आर्मेनियन एथनिसिटी है, लेकिन ये अपने आप को एक ऑटोनॉमस रीजन बोलते हैं और ये अजरबैजान के पास में होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा मतलब इसके साथ डिस्प्यूट वगैरह चलता रहता है। तो इसके बारे में हम थोड़ा और डीपली जाके देख लेते हैं। तो जो आपका नागोर्नो काराबाख कॉन्फ्लिक्ट है, the conflict between the Armenia and Azerbaijan over, ठीक है, Nagorno Karabakh has been at the centre of three major wars and multiple clashes for decades. Recently Azerbaijan claimed that it had captured the territory in Karabakh after an Armenian attack killed one Azerbaijan soldier. तो ये अभी रिसेंट इशू रहा है थोड़ा, ठीक है। हो क्या रहा है अब इसमें देखो, तो हम देखते हैं Nagorno Karabakh conflict is an ethnic and territorial conflict between Armenia and Azerbaijan. तो ये जो कॉन्फ्लिक्ट है वो एथनिक भी है और टेरिटोरियल कॉन्फ्लिक्ट भी है, ठीक है। Over the disputed region of Nagorno Karabakh inhabited mostly by the ethnic Armenia. तो आपको यहाँ पर अच्छे से देखना, but located within the boundaries of Azerbaijan. तो मैंने आपको जैसे बताया था पहले भी, ठीक है, क्या बताया था मैंने कि यहाँ पे देखो आपको इस रीजन को देखना है, इस रीजन की बात चल रही है जो आपको नागोर्नो काराबाख रीजन है। यहाँ पे जो एथनिसिटी है वो तो आर्मेनियन है और पास में अजरबैजान के ही आता है, ठीक है। और यहाँ पे ये ऑटोनॉमस रीजन बना हुआ है, यहाँ पे यही लिखा हुआ है, but located within the boundaries of Azerbaijan, ठीक है। और यहाँ पे जो एथनिक है वो है आर्मेनियंस। तो while the area remains in Azerbaijan it is it's today govern by separatist Armenians, ठीक है। तो आर्मेनियंस के थ्रू गवर्न किया जाता है, who have declared it a republic called the, तो ये बिल्कुल अपने आप को क्या बताते हैं, नगर नगरनो कारबाक ऑटोनॉमस जो है रीजन अपने आप को बताते हैं एक तरीके से, ठीक है। तो इस वजह से कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पे चलता रहता है। और ये पूरी पिक्चर थी यहाँ की जो हमने देख ली है। फिर दोबारा मैं क्रिस्टल क्लियर कर देता हूँ। ये जो रीजन है काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट में रहता है, ठीक है। यहाँ पे जो ये रीजन है नक्शीवन जो ऑटोनॉमस प्रोविंस है, एक तरह से ये अजरबैजान का है, लेकिन ज़्यादा हॉट स्पॉट ये बना रहता है हमेशा, ठीक है। तो ये नाक्शीवन और आपको नागोर्नो काराबाख रीजन, इन दोनों का ध्यान रखना है। स्पेसिफिकली इसका क्या इशू है कि यहाँ पे जो एथनिसिटी है वो तो आर्मेनियन है, लेकिन ये आता है एक तरह से अजरबैजान के अंदर और फिर ऑटोनॉमस रीजन ही बन जाता है, उन्होंने अब डिक्लेयर कर रखा है, तो काफ़ी ज़्यादा इशू में रहता है। ये देखो बाकू, ठीक है, कैपिटल ऑफ अजरबैजान, आपको याद रखना है इस चीज़ को। देखो कैस्पियन सी के बिल्कुल पास में जाके खुलती है, ठीक है। तो इस तरह से ये इशू था जो हमने डील कर लिया है। अब अभी बाल आधार कार्ड की बातें चल रही हैं, बाल आधार कार्ड कैसा होता है इसको देख लेते हैं। A child below five years of age gets a blue coloured Aadhaar called Bal Aadhaar. तो ये ब्लू कलर का, नीले कलर का एक आधार कार्ड होता है जिसको बाल आधार कार्ड बोलते हैं। ये अभी क्यों इशू में चल रहा है तो देखते हैं। बाल आधार कार्ड, ठीक है, प्रिकर्सर होता है to a standard Aadhaar card का, प्रिकर्सर होता है ये स्टैंडर्ड आधार कार्ड का। Is issued in blue colour to children, है ना, जिनकी पाँच साल तक की उम्र होती है उनको ब्लू कलर के अंदर ये दिया जाता है, ब्लू कलर का कार्ड होता है। अपॉन एक्सपायरेशन, उस एक्सपायर जब ये हो जाता है तो रेगुलर आधार कार्ड इशू कर दिया जाता है। बेनिफिट इसके क्या होते हैं, बाल आधार कार्ड एक तरह से फैसिलिटेटर का काम करता है अवेल करने के अंदर बहुत सारे वेलफेयर स्कीम्स को, ठीक है। और ये एक तरह से डिजिटल फोटो आइडेंटिटी की तरह भी काम करता है बच्चे के लिए। तो difference between the regular Aadhaar card और बाल आधार कार्ड में क्या अंतर है, देखो biometrics to establish uniqueness for the Bal Aadhaar card is not collected unlike in the case of Aadhaar. तो जैसे आधार कार्ड के अंदर हम बायोमेट्रिक को कलेक्ट करते हैं तो हम बाल आधार के अंदर वो बायोमेट्रिक कलेक्ट नहीं की जाती है। एक फेशियल इमेज होती है बच्चे की, उसको ले लिया जाता है एज कंपेयर टू उसके, जिससे उसको एनरोल कर दिया जाता है। Biometric authentication of the parent and guardian and a proof of relationship document preferably birth certificate are collected. तो ये चीज़ें और कलेक्ट की जाती हैं, ध्यान रखना आपको at the time of the enrolment. कौन कौन सी चीज़ें, authentication of the parent and guardian, ठीक है, biometric authentication of parents and guardian and a proof of the relationship document, ठीक है, प्रेफरेबली बर्थ सर्टिफिकेट। तो ये सब चीज़ें कलेक्ट की जाती हैं। अभी क्या है, थोड़ा क्रिटिसिज्म किया है बाल आधार का, क्यों किया है, तो अभी ऑडिट वॉडिट हो रही थी उदय की जो है, तो उसमें ये इश्यू निकल के आया कि Aadhaar card to children and new born जो होता है without biometric under initiative known as the Bal Aadhaar card के नाम से जो जाना जाता है, this needs to be reviewed because पाँच साल के बाद फिर दोबारा आपको कार्ड बनाना है, तो मतलब इस वजह से थोड़ा सा इसको क्रिटिसिज्म चल रहा था। तो ये बाल आधार कार्ड के बारे में सब कुछ था जो हमने देख लिया है। अब नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम चलते हैं। तो ये प्रैक्टिस जो है तलाकी हसन है ना, तलाकी हसन है, तो एक तो तलाकी अहसन होता है, ठीक है, एक तलाकी हसन होता है जो अभी यहाँ पे बता रखा है, और एक तलाक बिद्दत होता है जो कि ट्रिपल तलाक होता है। तीन टाइप के तलाक बहुत ज़्यादा मतलब न्यूज़ में रहते हैं। तो तलाक बिद्दत जो होता है, ट्रिपल तलाक होता है, जिसमें तीन बार बोल के और तलाक दे दिया जाता है, उसको तो कुल मिला के सुप्रीम कोर्ट ने उसको तो नलीफाई कर दिया है, हटा दिया है, है ना, नल एंड वॉइड बना दिया उसको तो। लेकिन जो तलाकी हसन है और तलाकी हसन के अलावा तलाकी एहसन जो है, ये अभी अभी भी न्यूज़ के अंदर है और काफ़ी कंट्रोवर्सीज में है। तो इसमें यही इशू चल रहा है कि आपने तलाकी बिद्दत जो होती है तो उसको आपने जैसे गलत बता दिया है ना, अनलॉफुल बता दिया है, तो तलाकी हसन के अंदर क्या होता है कि तीन मंथ तक, till three months, just minute, इसमें तीन मंथ तक, one two three, three month तक जो होता है शौहर जो होता है, शौहर मतलब जो पति होता है, शौहर पति जो है वो तीन मंथ तक लगातार तलाक बोलते हैं तीन बार, और इस तरह के बाद तीन बार बोलने के बाद थ्री मंथ तक फिर तलाक होता है। तो एक ग्रेजुअल प्रोसेस होता है, लाइक तलाक की बिद्दत जो था ट्रिपल तलाक उसकी तरह ये इंस्टेंट प्रोसेस नहीं होता है। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट का बोलना है कि ये उतना भी प्राइमा फेसी देखने पे इम्प्रॉपर नहीं लग रहा है, इसके खिलाफ भी प्लिया फाइल की गई है, प्ली फाइल की गई है एक। तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने अपना प्राइमा फेसी जो ऑब्जर्वेशन दिया है उसमें बोला है कि this is not like so much wrong और इम्प्रॉपर इन प्राइमा फेसी जब हम इसको देख रहे हैं तो, क्योंकि एक्चुअली में वुमेन जो है उसके पास भी एक खुला जो करके होता है, खुला यह होता है जिसके थ्रू वो डाइवोर्स एक तरह से ले सकती हैं पति से। तो जो पेटिशनर है उसका पॉइंट है कि ये आर्बिट्रेशनरी है और ये आर्टिकल 14, 15 एंड 21 का वायलेशन करता है और काफ़ी ज़्यादा ये है जो आर्बिट्रेशनरी टाइप का मतलब कि कस्टम है एक, तो आप इसको भी गलत मतलब नल एंड वॉइड कीजिए। तो इस पर सुप्रीम कोर्ट का बोलना है कि प्राइमा फेसी इतना इम्प्रॉपर नहीं लग रहा है, ग्रेजुअली ये हो रहा है और इसमें खुला का भी प्रोविज़न होता है जिसमें महिला है जो अपने आप को मतलब कि तलाक ले सकती है खुद भी, खुद की तरफ से भी ऐसा होने पे। तो ये अभी काफ़ी कंट्रोवर्सीज में चल रही हैं। तलाक की बिद्दत जो था उसमें भी जो पहले केस थे उसमें एक्चुअली मतलब मतलब उसको इनवैलिड घोषित कर दिया है, लेकिन अभी भी जो महिलाएँ उससे तलाक दी गई थी उनका कुछ नहीं हो पा रहा है, वो एक्चुअली में मिडिल में फंसी हुई हैं, ना तो उनको तलाक हुआ है ना ही मतलब कि वो उसे फ्री हो पाई है ना। तो इसमें कोर्ट का बोलना है कि आपके पास खुला वाला, खुला का आपके पास प्रोविज़न है, आप उसको यूज में ले सकते हो, लेकिन ये तो ठीक है, लेकिन इसके खुला का प्रोविज़न को यूज में लेना भी फीमेल्स के लिए इतना आसान नहीं है, ठीक है। तो फिर उनको आगे लाइवलीहुड वगैरह इन सब चीज़ों की भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी, तो इस वजह से काफ़ी कंट्रोवर्सीज में ये पूरी प्रैक्टिस अभी चल रही है। तो तलाक हसन के ऊपर भी प्लिया फाइल हुई थी, ठीक है। अभी हम देखते हैं कि child mortality has dipped to thirty five है ना, हंड्रेड बर्थ्स के ऊपर ही मिनिस्टर ने बोला है। तो क्या है चाइल्ड मोर्टेलिटी देख लेते हैं। तीन चार टाइप की मोर्टेलिटी रेट्स होती हैं। चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट हमें ही लाइक एमएमआर होती है, है ना। एमएमआर तो आपकी मैटरनल मोर्टेलिटी रेट होती है, एक इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट होती है, एक नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट होती है। तो इसमें जो आपका, ठीक है, पालन थाउजेंड, तो ministry of health and family welfare में 75 जो आज़ादी का अमृत महोत्सव है उसमें बताया India has taken rapid strides in reducing child mortality since 2014 from 40 per thousand to अभी 35 पर थाउजेंड हो चुकी है जो चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट है वो 2019 में। पाँच साल में अपने इतना 10 का इंप्रूवमेंट हमने कर लिया है। डॉक्टर भारती प्रवीण पवार जो है वो बता रहे हैं हमको ये। तो डॉक्टर भारती प्रवीण जो प्रवीण पवार है वो union minister of state launch से early childhood development conclave Palan है ना, Palan thousand national campaign and parenting app इन्होंने लॉन्च की है। First thousand days establish a solid platform for child physical, mental, emotional, cognitive and social health. तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं स्टार्टिंग के जो थाउजेंड डेज होते हैं, तो ये इस वजह से इसकी ये ऐप वगैरह लॉन्च की गई है। आगे देखते हैं हम चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट के बारे में। तो जो चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट हो, रेट होती है तो as per sample registration system S R S bulletin of registrar general of the India R G I का जो है infant mortality rate has reduce from thirty seven per thousand live birth in two thousand fifteen to thirty per thousand live birth two thousand nineteen. तो यहाँ पे भी काफ़ी नेशनल लेवल पे इंप्रूवमेंट हुआ है, चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट जो है वो थर्टी पे पहुँच चुकी है, ठीक है। तो यही था इसमें, है ना, चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट को हमने देख लिया है। अब देखते हैं S C to examine validity of a child gang rape law, ठीक है। तो इसमें हुआ क्या है एक्चुअली में, ये न्यूज़ के अंदर क्यों था, इसको यदि हम देखें तो यहाँ पे देखो आपको दो सेक्शन देखते हैं, देखने एक तो सेक्शन है आपका three seventy six D B और एक आपका सेक्शन है थ्री सेवेंटी सिक्स, देखो एक तो डी बी है ये वाला और एक है थ्री सेवेंटी सिक्स में ही ए बी। तो थ्री सेवेंटी सिक्स जो डी बी है वो तो क्या बोल रहा है, थ्री सेवेंटी सिक्स डी बी तो बोल रहा है आपका कि ये गैंग रेप की बात करता है। Three seventy six A B जो है rape for a child under twelve years, तो बारह साल से कम उम्र का जो चाइल्ड जो बच्चा है उसके रेप के रिगार्डिंग है three seventy six A B, ठीक है। इसमें बीस साल की सज़ा का प्रावधान है। वहीं पे ये गैंग रेप की बात करता है three seventy six D B, और इसमें पूरे मतलब अनटिल डेथ तक है ना आपको इम्प्रिजमेंट का सज़ा है। तो इसमें जो पैटिशनर है वो अभी सज़ा काट रहा है और फिर उसी में वो मतलब बोलता है कि ये थोड़ा आर्बिट्ररी है थ्री सेवेंटी सिक्स जो डी बी है, और बहुत सारे इंटरनेशनल लॉज को भी वो साइड करता है और फिर बताने की कोशिश करता है कि आप पूरी तरह से लाइफ इम्प्रिजमेंट दे रहे हो, दिस इज़ लाइक मतलब प्रोपोर्शनल नहीं है ये, आप उसको सुधरने का मौका भी देना चाहिए, एक मौका तो उसको मिलना चाहिए, चाहे भले ही सज़ा मिले उसके बाद, ठीक है। तो ये अभी आपका आर्बिट्रेरी है थ्री सेवेंटी सिक्स जो डी बी है गैंग रेप के अंदर, क्योंकि दो लोगों या दो, दो लोगों ने मिलकर यदि रेप किया है तो इसमें सज़ा एकदम से इतना कर देना, इस तरीके के वो पॉइंट यहाँ पे रेज कर रहा है अपने जो पिटीशन है उसके अंदर। और काफ़ी सारे इंटरनेशनल प्रैक्टिस जो इंटरनेशनल लॉज को भी साइट कर रहा है कि और ये प्रूव करना चाह रहा है कि ये आर्बिट्रेरी है पूरा। तो इसमें यही इस न्यूज़ के अंदर बताया गया है ना। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट को एग्जामिन करना है validity of the child gang rape law, है ना। तो इसमें आपको पता है टू थाउजेंड एटीन के अंदर अमेंडमेंट हुआ था, ठीक है, और उसके बाद अमेंडमेंट के बाद ये प्रोविज़न निकल के आया था कि लाइफ इम्प्रिजमेंट कर दी जाएगी यदि गैंग रेप का प्रोविज़न होता है तो, ठीक है। तो इसको आपको देख लेना है। इतना ही था इसमें हमारे काम का जो मैंने बता दिया आपको। तो चाइना तो अभी अनवेल्स कर रहा है अपना plan to boost birth rate, क्योंकि आपको पता है नाइनटीन एटीज़ में चाइना ने अपनी वन चाइल्ड पॉलिसी लगाई थी और अभी चाइना जो है वो काफ़ी लेबर फोर्स क्राइसिस फेस कर रहा है, है ना। लेबर फोर्स का जो क्राइसिस फील फेस कर रहा है चाइना भी काफ़ी हद तक। क्यों फेस कर रहा है? क्योंकि वहाँ पे एकदम से काफ़ी डाउन हो चुकी है जो अभी <clears throat> हम बोल सकते हैं कि fertility rate and all that, और अभी लोग बच्चे नहीं करना चाह रहे हैं और उनका साइकोलॉजिकली इस तरह से बिल्डअप हो चुका है कि वो ज़्यादा मतलब महंगाई वगैरह के चंगुल में भी नहीं फंसना चाहते और वो बच्चे करना ही नहीं चाह रहे हैं। तो इस वजह से अब चाइना बूस्ट कर रहा है, अपनी बर्थ रेट को बूस्ट करने की कोशिश कर रहा है ताकि वर्क फोर्स जो है उनका प्रॉपर हो सके। अभी रिपोर्ट भी आई है, उसमें बताया जा रहा है कि इंडिया सरपास कर जाएगा चाइना को, ठीक है, नेक्स्ट ईयर या नेक्स्ट नेक्स्ट ईयर सरपास जब कर जाएगा नेक्स्ट ईयर, तो उसमें चाइना मतलब अब काफ़ी डाउन जा रहा है वर्कफोर्स के अंदर। तो यहाँ पे चाइना ऑन ट्यूसडे है ना अनाउंस किया है, तो पर्क्स वगैरह देने की बात कही है कि यदि आप बर्थ रेट्स वगैरह को बढ़ाते हो तो है ना, तो जिस तरह से पहले क्रैक डाउन किया था वैसे ही चीज़ों को की जाने की भी कोशिश की जा रही है ताकि वर्कफोर्स को बेटर किया जा सके। तो यही है ना चाइना की अपनी बर्थ रेट को बढ़ाने के लिए थ्री चाइल्ड पॉलिसी के बारे में हम यही बता सकते हैं यहाँ पे ना, इतना ही हमारे काम का है। तो all province must also ensure they provide enough nurseries for child children age two और three by the end of the year, ठीक है। तो ये वही बात कर रखी है इन्होंने कि कैसे इकोसिस्टम प्रोवाइड करना है, कैसे पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करना है। अब हम एडिटोरियल्स को देखते हैं। एडिटोरियल सेक्शन के सेक्शन के अंदर हम आ चुके हैं। तो पहले तो एथेनॉल ब्रांडिंग के रिगार्डिंग है ना, जो पहला फर्स्ट एडिटोरियल है वो एथेनॉल ब्रांडिंग किस तरह से हमको करनी है, तो उसके रिगार्डिंग है।
तो ethanol it is one of the principal biofuels which is naturally produced by the fermentation of sugar by yeast और via petrochemical process such as ethylene hydration. तो आपको ध्यान रखना है, इथाइलिन हाइड्रेशन हो गया, पेट्रोकेमिकल प्रोसेस है, है ये, है ना, या फिर आप शुगर का फर्मेंटेशन कर रहे हो बाय यीस्ट और इसके थ्रू आप इथेनॉल को क्रिएट कर रहे हो, है ना, और यह एक तरीके का बायोफ्यूल है। तो फर्मेंटेशन ऑफ शुगर से या फिर पेट्रोकेमिकल प्रोसेस जो कि इथाइलिन हाइड्रेशन है, इसके थ्रू आप एथेनॉल को बना रहे हो। एथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम जो ईबीपी है, ये क्या है, इसका एम है कंट्री की डिपेंडेंस को कम करना क्रूड ऑयल के ऊपर, और क्रूड ऑयल का इंपोर्ट हम इतना कर, ज़्यादा करते हैं तो उसके इंपोर्ट के बिल को कम करना। Cutting carbon emission and boosting farmers income, तो कार्बन के इमिशन को कम करना और फार्मर्स के इनकम को बूस्ट करना, ये क्या है, एथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम का पर्पज है। ब्लेंडिंग के जो टारगेट्स हैं वो क्या है, देखो फार्मर्स की इनकम को बूस्ट कैसे, जैसे शुगर केन जो होगा फिर आप उसको वहाँ पे चैनलाइज कर दोगे, वहाँ से जो पैसा आएगा फिर उससे आप है जो फार्मर्स को पे कर दोगे, तो अभी काफ़ी हद तक ये चीज़ें चल भी रही हैं, तो इससे काफ़ी फार्मर्स की इनकम भी बूस्ट हो जाएगी। ब्लेंडिंग के जो टारगेट्स हैं वो क्या है, ठीक है, देखो देखो यहाँ पे जब हम ये सारी बात कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि शुगर केन जो है एक वाटर गिजलिंग क्रॉप है, मतलब बहुत ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट होता है। वाटर गिजलिंग क्रॉप्स को उगाए जाना अपने आप में वाटर का भी एक्सप्लोइटेशन करना है, तो उस एनवायरमेंटल एंगल को भी आपको देखना होगा यहाँ पे जब हम ये सब बात कर रहे हैं तो, है ना। अब देखते हैं ब्लेंडिंग टारगेट्स। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है अभी एडवांस कर दिया हमने टारगेट, पहले हमारा 2030 तक टारगेट था कि 20% एथेनॉल ब्लेंडिंग हम पेट्रोल में कर देंगे, लेकिन अभी इसको 2025 में हमने शिफ्ट कर दिया कि 2025 तक ही हमको 20% एथेनॉल ब्लेंडिंग कर देनी है पेट्रोल के अंदर। अब इसका सिग्निफिकेंस क्या है इस तरीके का, बायोफ्यूल का जो एथेनॉल है उसको पेट्रोल में मिलाने का, तो इससे क्या होगा, डिपेंडेंसी ऑन पेट्रोलियम में रिड्यूस रिडक्शन होगा। By blending ethanol into gasoline it can, gasoline petrol ही होता है, it can reduce the amount of the petrol required to run a car, thereby reducing dependence on the imported, imported expensive and polluting petroleum. Today India imports 85% of its oil requirement. तो कितना ज़्यादा हम इंपोर्ट करते हैं तो इंपोर्ट बिल हमारा कम हो जाएगा, तो ये सिग्निफिकेंस है फर्स्ट ऑफ ऑल। तो दूसरा, तो मनी तो बचेगी वही है ना। India net import of petroleum was 185 million tons in 2020 and 21 at a cost of पाँच सौ इक्यावन बिलियन, ठीक है, 551 बिलियन डॉलर, ओके, तो काफ़ी बड़ा हो गया ये 51 बिलियन डॉलर, ठीक है, ये तो बहुत ज़्यादा हो गया है, ठीक है। Most of the petroleum products, तो यहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि हमारा मर्केंटाइल एक्सपोर्ट कितना है, सर्विस एक्सपोर्ट कितना है, ठीक है, तो आपको पता चलेगा मर्केंटाइल एक्सपोर्ट और सर्विस एक्सपोर्ट से, और फिर इंपोर्ट कितना है उनकी भी फिगर्स आप थोड़ा देख लेना। तो यहाँ पे इतना हमारा क्या होता है, देखो हमारे यहाँ पे ज़्यादा हम इंपोर्ट इसलिए भी करते हैं पेट्रोल को क्योंकि आपको समझना होगा पेट्रोलियम के हम बिगेस्ट इंपोर्टर हैं और रिफाइंड के जो ऑयल है उसको हम बिगेस्ट एक्सपोर्टर हैं। ऐसा क्यों है, जैसे पेट्रोलियम के हम पेट्रोलियम प्रोडक्ट, पेट्रोल को हम जो, जो क्रूड ऑयल है उसको हम इंपोर्ट करते हैं मैक्सिमम, पहले नंबर पे आता है, और रिफाइंड उसको हम भेजते हैं क्योंकि हमारे यहाँ पे रिफाइनरी है और हम रिफाइन करने का काम करते हैं। असम में डिगबोई वगैरह और बहुत सारी जगह ऑल ओवर इंडिया हमारे यहाँ पे रिफाइनरी है और हम रिफाइंड जो पेट्रोल प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट भी करते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा डोमेस्टिक कंजम्पशन के साथ साथ, ठीक है, हमारा यहाँ पे जो इम्पोर्ट होता है वो इसलिए भी होता है कि हमको एक्सपोर्ट करना होता है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना आपको। Most of the petroleum products are use in the transportation and there of the E twenty programme. E twenty programme को पता है ना, अभी हमने बात कर ली, can save the country तो चार बिलियन डॉलर एनुअली, चार बिलियन डॉलर का मतलब आप समझ रहे हो, चार बिलियन डॉलर का मतलब है अभी currency rate seventy five rupees भी हम मान लेते हैं तो ये हो जाता है लगभग तीन लाख करोड़, थ्री लाख करोड़, ठीक है। थ्री लाख करोड़ का मतलब आप समझ रहे हो, जिस कंट्री का बजट, हमारा बजट अभी थर्टी नाइन लाख करोड़ के आसपास है, तो ये आप देख सकते हो कि थ्री लाख करोड़ अपने आप में काफ़ी बड़ा चंक है, बचा लेना हमारे बजट का काफ़ी बड़ा एक हिस्सा हो जाता है ये, ठीक है। हम बोल सकते हैं कि आठ परसेंट सात परसेंट हिस्सा हो जाता है ना, आप काउंट कर लेना जितना भी हो रहा है, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस वजह से। अब देखते हैं लेस पॉल्यूटिंग। तो फिर इथेनॉल के बाद क्या पता चल रहा है कि इथेनॉल को जब आप मिला, मिला दोगे तो जो पॉल्यूशन है वो भी कम हो जाएगा फ्यूल का, एंड ऑफर्स, तो इसमें इफिशियंसी भी अच्छी हो जाती है ना, और कॉस्ट भी कम हो जाती है पेट्रोल की। Availability of the large arable land, rising production of the food grains and sugar cane. तो हमारे यहाँ पे अभी काफ़ी ज़्यादा आपको पता है कि एरेबल लैंड भी है, एरेबल लैंड के अंदर हम बहुत ज़्यादा आगे हैं, है ना, ये ध्यान रखना है आपको। हालांकि देखो हमारा टोटल जो एरिया है वो thirty two lakh square kilometre के आसपास ही है, चाइना और का और इनका नाइन्टी सिक्स और नाइन्टी एट के आसपास है अमेरिका का, और चाइना का नाइन्टी सिक्स नाइन्टी एट, मतलब तीन गुना बड़े हैं, लेकिन एरेबल जो लैंड है वो उसमें हम काफ़ी अच्छे हैं, ये ध्यान रखना है ना, ये ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको भी आपको याद रखना है। तो यहाँ पे leading to the surplus availability of the technology, तो मतलब काफ़ी हम प्रोडक्शन कर सकते हैं, फिर इसको कन्वर्ट कर देंगे। लेकिन आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना होगा कि वाटर गिजलिंग क्रॉप्स है ना, ये पॉइंट मैं अपनी तरफ से आपको बता रहा हूँ कि वाटर गिजलिंग क्रॉप्स है शुगर केन, तो उसमें आपको ये भी ध्यान रखना है कि इन्वायरमेंट का पॉल्यूशन भी ना हो, या फिर आप जब इसको उगा रहे हो शुगर केन को तो ऐसी जगह पे ही उगाओ जहाँ पे कि वाटर अवेलेबल है, ऐसा ना हो कि ऐसे एरिया जहाँ पे वाटर अवेलेबल है नहीं और वाटर का एक्सप्लोइटेशन आप कर करके उगा रहे हो। काफ़ी बार ये इलेक्ट्रिसिटी फ्री प्रोवाइड की जाने की वजह का की वजह से नुकसान भी होता है कि जहाँ पे कि वो क्रॉप नहीं उगाई जानी चाहिए ना, वाटर डेफिसिट इलाका है वहाँ पे भी पानी को एक्सप्लोइट करके वो क्रॉप उगा दी जाती है और ये गलत होता है, इस चीज़ को ध्यान रखना आपको ना। तो and the feasibility of making vehicle है ना कंप्लीट एंड कंप्लाइंट, सॉरी है ना, compliant to ethanol blended petrol. तो ये सारी बातें की गई है इसमें, तो काफ़ी अच्छा हो जाता है, तो इस चीज़ को ध्यान रखना है आपको ना। नेगेटिव क्या होता है इसकी नेगेटिविटी, नेगेटिव चीज़ें क्या है इसमें, तो सब सबसे पहले तो कॉस्ट। तो production of the biofuel requires land, this impact the cost of the biofuel as well as that of the food crops, ठीक है। तो कॉस्ट मतलब production of the biofuel requires land, वही बात है ना, दोबारा बता रहे हैं, तो इसमें क्या होगा फिर हमारे दूसरी चीज़ों के ऊपर असर आएगा, ये बता रहे हैं ना। Massive qualities, massive quantities of water required है, जो मैं पॉइंट आपको पहले बता रहा था। Proper irrigation of biofuel crops as well as to manufacture the fuel which could strain local and regional water resources. Efficiency की बात आती है तो fossil fuels produce more energy than, मतलब इसको हम बोल सकते हैं ऑक्टेन नंबर है ना, ऑक्टेन नंबर से रिप्रेजेंट होता है ये चीज़, इसको याद रखना है आपको ना। तो फॉसिल फ्यूल है ना produce more energy than some of the biofuels है ना। For example one gallon of ethanol produce by less energy, produce less energy as compare to one gallon of the gasoline. ये बताना चाह रहा है कि ऑक्टेन नंबर जो होता है इथेनॉल के अंदर कम होता है और ऑक्टेन नंबर से ही इफिशियंसी निकलती है ना, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था और हमने काफ़ी अच्छे से इसको देख लिया है, काफ़ी इंटरनल पॉइंट भी मैंने आपको बता दिए हैं अपनी तरफ से भी, ठीक है। अब हम आगे नेक्स्ट वाले पे चलते हैं, जो नेक्स्ट एडिटोरियल है, जो लास्ट एडिटोरियल आज का हमारा रहेगा। तो stepping back from an ecological abyss, तो इसमें यही है there is a need to balance India development need and the sustenance of, तो यहाँ पे यही बात है एक तरह से कि हमको जीडीपी जीडीपी के पीछे नहीं भागना है। तो जो डिबेट चलती है ना काफ़ी बार कि इसकी ग्रोथ वर्सेस डेवलपमेंट की जो डिबेट है, उसी का एक थोड़ा सा यहाँ पे भी दृश्य दिखाया जा रहा है और थोड़ा एनवायरनमेंट की भी बात की जा रही है।
तो अर्थ अभी काफ़ी स्ट्रेस के अंदर है, कुछ है ना आपके यहाँ पे आंकड़े दिए जा रहे हैं, इनको आप अपने आंसर राइटिंग के अंदर यूज में ले सकते हो। तो अभी अड़तालीस करोड़ जो इंडियंस हैं वो मोस्ट एक्सट्रीम पॉल्यूशन का रिस्क के अंदर है, और साठ करोड़ जो इंडियंस है वो extreme level of water stress के रिस्क के अंदर है। सेवेंटी परसेंट के आसपास जो वाटर है वो कंटेमिनेटेड वाटर है, प्रदूषित वाटर है, आपको ध्यान रखना है। India is place at one twenty among एक सौ बाईस कंट्रियों में एक सौ बीसवें नंबर पर हम आ रहे हैं। कितनी हमारी क्वालिटी वाटर की ख़राब हो चुकी है, आप समझ सकते हो यहाँ से, ठीक है। बड़ी ही डिप्लोरेबल, बड़ी ही पैथेटिक सिचुएशन है वाटर की यहाँ पे, हमारे यहाँ पे, है ना, जब एक सौ बीसवें नंबर पे हम आ रहे हैं तो। Land degradation and desertification are taking place over thirty percent of our land. तो लैंड डिग्रेडेशन डेजर्टिफिकेशन हो रहा है बहुत ज़्यादा। According to the Indian Space Research Organisation, average level of the land productivity are one fourth and one fifth of what could be the, है ना, जो हो सकती है उसकी तुलना में जो प्रोडक्टिविटी है वो वन फोर्थ और वन फिफ्थ रह गई है, क्योंकि हमने इतना ज़्यादा पंपिंग ऑफ आर्टिफिशियल फर्टिलाइजर कर दिया है ना, सॉइल को किल कर दिया हमने पूरी तरह से। तो अभी सेफ सॉइल, सेफ सॉइल और बहुत सारे प्रोग्राम जो चल रहे हैं ना, वो भी आप यहाँ पे इसकी वजह से साइट कर सकते हो। और ये है ना डेजर्टिफिकेशन के लिए कौन सा कन्वेंशन है इसको रोकने के लिए, तो जो U N C C D है उसके बारे में आप बहुत बता सकते हो, है ना, और इंडिया की क्या कमिटमेंट्स है उसको आप लिख सकते हो कमेंट बॉक्स के अंदर। जो नाइनटीन नाइन्टी टू के जिन जो जेनेरियो जो समिट हुई थी, है ना, अर्थ समिट, वहाँ पे तीन चीज़ें निकली थी, एक तो U N C C D, एक U N F triple C, ठीक है, और U N C B D. तो इसमें जो U N F triple C से तो आपको सब काफ़ी सारे आपके प्रोटोकॉल्स सब निकल रहे हैं। U N C B D के अंदर हमने अपना बायोडाइवर्सिटी एक्ट दो हज़ार दो का लेके हम आए हैं। इस तरह से जो U N C C D है, United Nations Combat to Desertification, इसमें भी हमारी कमिटमेंट्स हैं कुछ, और ग्लोबल प्लेज भी लिया हुआ है पूरा ग्लोब ने भी, और इंडिया का भी खुद का कुछ टारगेट्स हैं, वो आपको बताने कि क्या टारगेट्स हैं दो हज़ार तीस तक के एंड ऑल, ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है दो हज़ार तेरह की that India was losing five point seven percent, ठीक है, just minute, okay, five point seven percent of the G D P due to the environmental damage. तो दो हज़ार तेरह की जो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है वो बताती है कि हम अपनी जीडीपी का पाँच पॉइंट सात परसेंट खो देते हैं इन्वायरमेंटल डैमेज की वजह से। आपको पता है ना हमारी जीडीपी कितनी है, तो हम लगभग two point seven to two point eight trillion dollar के आसपास है, है ना। ये two point seven two point eight जो ट्रिलियन है डॉलर, इसको यदि मैं रुपीज़ में कन्वर्ट करता हूँ तो ये दो सौ लाख करोड़ के आसपास की हमारी जीडीपी है नॉमिनल टर्म्स में, आपको ध्यान, ध्यान रखना है। रियल टर्म्स में तो ये वन फोर्टी फाइव लाख करोड़ के आसपास ही है। तो इसमें से फाइव परसेंट का लॉस हो जाना जीडीपी का, इसका मतलब समझ रहे हो फाइव पॉइंट सेवन परसेंट मतलब लगभग ग्यारह लाख करोड़ बारह लाख करोड़ के आसपास आप बोल सकते हो कि इतना नुकसान हो जाता है। तो फिर मैं बता रहा हूँ बारह लाख करोड़ की जीडीपी का नुकसान अब काफ़ी बड़ा नुकसान है अपने आप में ना। तो वैसे आप इनको इस तरह से देख सकते हो ना। तो politicians and economist must set this in their priority as obsession with economic growth despite growing evidence of GDP being a very poor indicator of human well-being treats the environment as fodder for exploitation. मतलब वही डिबेट है कि कुल मिला के आप जीडीपी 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 और केवल आप है ना ग्रोथ ग्रोथ की बात के पीछे आप भग रहे हो ना, तो ग्रोथ को ही मत देखो केवल है ना, आंकड़ों में जो ग्रोथ है उन्हीं को मत देखो आप, एनवायरनमेंट में कितना डैमेज हो रहा है उसको भी देखो आप, है ना। तो ये ऑब्सेशन जो है ना ग्रोथ के साथ, जीडीपी के साथ जो ऑब्सेशन है आपका कि भाई इतनी परसेंट हो गई, इतनी परसेंट, इतनी परसेंट हो गई, इसको थोड़ा कम करो। और पॉलिटिशियंस और इकोनॉमिस्ट को ये भी देखना चाहिए, जो ऑब्सेशन है ना उनका, इसको कम करना चाहिए और एनवायरनमेंट को भी देखना चाहिए, ठीक है। आगे देखते हैं एनेबलिंग सस्टेनेबिलिटी। तो ये क्या है, इसमें क्या है, तो अभी मतलब हमको क्या करना है, कैसे भी करके इनेबल करना है सस्टेनेबिलिटी को, सस्टेन करना है चीज़ों को। तो जैसे कि अभी काफ़ी एक संगम था कुछ मतलब डॉक्यूमेंटेशन हुआ है, तो वहाँ पे देखा गया है कि दलित वुमेन्स थी, काफ़ी सारी दलित वुमेन फार्मर्स थी, और डेक्कन डेवलपमेंट सोसाइटी में इन्होंने क्या किया है, एक मॉडल डेमोन्स्ट्रेट किया है कि किस तरह से ऑर्गेनिक रेन फील्ड फार्मिंग के थ्रू आप ट्रेडिशनल सीड डाइवर्सिटी के माध्यम से आप फूड सिक्योरिटी को क्या कर सकते हो, इंश्योर कर सकते हो। मतलब तो क्या बोला जा रहा है, जैसे देखो अभी क्या हो रहा है कि हमें ग्रेजुअल शिफ्ट होने की रिक्वायरमेंट है, है ना, और हमें ग्रेजुअली अब ऑर्गेनिक और रेनफेड फार्मिंग एंड केमिकल को यूटिलाइजेशन को कम करने की और इन सब चीज़ों की तरफ जाने की रिक्वायरमेंट है। बट ये प्रोसेस ग्रेजुअल होना चाहिए, अब्रप्टली नहीं होना चाहिए, क्योंकि अब्रप्टली के क्या कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं वो अभी हम श्रीलंका में देख रहे हैं। श्रीलंका ने सडनली अचानक से अपने आप को ऑर्गेनिक करने के लिए मतलब एक तरह से बोल दिया, और उसकी वजह से वहाँ पे कितना बड़ा क्राइसिस अभी आ गया है ना, फूड क्राइसिस हो गया है वहाँ पे। तो इस बीइंग इतनी बड़ी हमारी कंट्री है, है ना, जो आपका ग्रीन रिवोल्यूशन हुआ था वहाँ से ये सब चीज़ें स्टार्ट हुई थी, केमिकल का यूटिलाइजेशन बहुत ज़्यादा, तो इससे उससे काफ़ी ज़्यादा हमने फूड प्रोडक्शन में तो सस्टेनेबिलिटी अचीव कर ली है और हम सेल्फ सफिशिएंसी को अचीव कर चुके हैं, भले ही उल्टा सरप्लस में ही हम जा चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप बता सकते हो कि हमारे यहाँ पे राइस का प्रोडक्शन कितना है और गेहूँ का प्रोडक्शन कितना है। तो मैं आपको बता दूँ लगभग 120 मिलियन टन हमारे यहाँ पे राइस का प्रोडक्शन है और 110 मिलियन टन के आसपास हमारे यहाँ पे गेहूँ का प्रोडक्शन है। तो काफ़ी ज़्यादा हम सरप्लस में जा चुके हैं, that is not not a issue. तो अब अब हमें ग्रेजुअली धीरे धीरे, not abruptly, क्योंकि श्रीलंका नहीं बनना है हमें, हमें ग्रेजुअली धीरे धीरे अब शिफ्ट होना है किस चीज़ की ओर शिफ्ट होना है हमें, ऑर्गेनिक फार्मिंग की ओर, ताकि हमारा जो सॉइल है जिसकी प्रोडक्टिविटी कम होती जा रही है वो हम दोबारा रिस्टोर कर सकें। आगे बोला गया है इसमें सेवरल हंड्रेड हैंडलूम, तो मतलब इसमें बताया गया कि, कि ये जो सस्टेनेबिलिटी सस्टेनेबिलिटी की जो इनेबलिंग है ना, ये इसको एग्जांपल्स दिए हैं यहाँ पे बहुत सारे, कैसा किया है लोगों ने और बताया है ना, और क्या हो सकता है, क्या कर सकते हो आप, ठीक है। तो यहाँ पे बता रहे हैं कि several hundred handloom weavers in Gujarat have shown how dignified livelihood can be revived based on organic kala cotton. तो काला कॉटन जो ऑर्गेनिक है उसके थ्रू भी आप डिग्निफाइड तरीके से लाइवलीहुड को अर्न कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप भाग रहे हो बस केवल पैसे के पीछे और एनवायरनमेंट को डैमेज कर रहे हो, है ना। ऐसी मेंटेलिटी आपकी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हमको फ्यूचर जनरेशन को भी एक अच्छा प्लेटफॉर्म, अच्छी अर्थ दे के जानी है। यदि फ्यूचर जनरेशन को हमको लिव मतलब लाइफ उनकी को मतलब हमको पॉसिबल बनाना है तो हमें समझना पड़ेगा कि हमें टिपिंग पॉइंट पे पहुंचने से भी रुकना पड़ेगा और एनवायरनमेंट पॉल्यूशन को भी रोकना पड़ेगा। टिपिंग पॉइंट से मेरा क्या मतलब है, कोई बताना चाहे तो कमेंट पॉइंट बॉक्स में बता सकता है। उसी के लिए हमारी पेरिस क्लाइमेट डील हुई थी, ठीक है, और उसी के लिए हमारा पूरा U N F triple C चल रहा है, क्योंकि ग्लोबल टेम्परेचर काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है और ग्लोबल टेम्परेचर जब काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है, मैं थोड़ा डीप जा रहा हूँ इन सब चीज़ों के अंदर कनेक्टेड करके इनको बता रहा हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि ये चीज़ें ज़रूरी हैं जानना, ठीक है। तो जब हम U N F triple C की जब हम बात कर रहे हैं, ठीक है, तो वहाँ पे टारगेट्स यही हैं कि जो टेम्परेचर तेज़ी से बढ़ रहा है और ये टेम्परेचर यदि एक लेवल को क्रॉस कर गया तो इरिवर्सिबल हो जाएगा, उसको कैसे भी रोका जाए, ठीक है। तो ये सब साइड की बातें थी। अब देखते हैं, Indian craft have sustain hundred million people in past and can do so again in the credible tradition and new skills textile वगैरह। तो मतलब हमारा जो ट्रेडिशनल सिस्टम था ना, उसमें काफ़ी सारे लोग थे और उसमें हम कोई ऑर्गेनिक ही सब कुछ चलता था, क्राफ्ट सिस्टम भी हमारा काफ़ी ऑर्गेनिक ही था, मतलब मतलब उसमें कुछ इस तरीके की चीज़ों का यूटिलाइजेशन नहीं था जिससे कि पॉल्यूशन हो।
अभी देखो, अभी उत्तराखंड के अंदर क्या चल रहा है, community led ecosystem such as home stay, तो मतलब वो अपने घरों को अलाउ कर रहे हैं और होम स्टे को प्रोवाइड करवा रहे हैं उत्तराखंड में। तो और लद्दाख के अंदर, सिक्किम के अंदर भी ऐसी चीज़ें हो रही हैं। तो इससे फिर क्या होगा, इससे इकोलॉजिकली क्या होगी, चीज़ें बच जाएंगी, क्योंकि इससे बहुत बड़ी बड़ी होटलें बनाने की जरूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा आपको होटल्स को इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने की जरूरत नहीं है। काफ़ी फ्रेजाइल एरिया है उत्तराखंड का और ये हिली ट्रैक जो है वहाँ पर यदि आप इतना कंस्ट्रक्शन ज़्यादा करते हो तो, क्योंकि आपको पता है अभी वहाँ पर चार धाम के लिए जो पूरा बन रहा है सड़क वगैरह, वो भी काफ़ी कंट्रोवर्सीज के अंदर है, ठीक है। तो क्योंकि काफ़ी कंस्ट्रक्शन वहाँ पे चल रहा है और वो इको सेंसिटिव जो जोन है वहाँ पे कंस्ट्रक्शन का होना अपने आप में काफ़ी हजार्डस हो सकता है इन फ्यूचर, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को बचाने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर भी ज़्यादा ना बनाना पड़े, तो ये जो इस तरीके की हैं कि अपने घरों को होम स्टे के लिए देना वगैरह जो सिस्टम चल रहा है वो काफ़ी इको फ्रेंडली है और इको टूरिज्म आप उसको बोल सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छी पहल है एक तरह से, ठीक है। उसके अलावा इसमें क्या हो सकता है कि कम्युनिटी को कंसर्न एरिया की जो कम्युनिटी है है ना, उनकी डेमोक्रेटिक अप्रोच होनी चाहिए, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन वगैरह को भी इनको भी ध्यान देना चाहिए और मनरेगा की लिंकिंग की जाए इस तरीके की एक्टिविटीज़ के साथ, और मतलब तो वो भी एक अच्छी चीज़ होगी, है ना। उसके बाद वे फॉरवर्ड की यदि हम बात करें तो वे फॉरवर्ड फाइनली अब इसके अंदर यही है, we need a orientation that entails fundamental structuring of economy and governance. तो हमको इस तरीके के ओरिएंटेशन की रिक्वायरमेंट है जिसमें इकोनॉमी और गवर्नेंस की एक स्ट्रक्चरिंग हो, well structuring. It will mean a shift away from large infrastructure and mega corporations to cooperatives and ensure right of commons. तो हमें इंफ्रास्ट्रक्चर और मेगा कॉर्पोरेशंस के पीछे भागने की बजाय, जैसे आपको पता है वेस्टर्न घाट्स का भी क्या हाल है, वेस्टर्न घाट्स के रिगार्डिंग एक कमेटी बनी थी, उसका नाम आपको बताना है। वेस्टर्न घाट्स जो है वहाँ पे भी इंफ्रास्ट्रक्चर अब जल्दी से काफ़ी ज़्यादा बनाया जा रहा है, तो काफ़ी फ्रेजाइल होते जा रहे हैं वो भी, ठीक है। और उसके ऊपर काफ़ी अभी प्रोटेस्ट भी चलते रहते हैं और उसके लिए एक कमेटी भी बनाई थी अभी, है ना, और उन्होंने क्या रिकमेंडेशन दी है उनको आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हमें इंफ्रास्ट्रक्चर और मेगा कॉर्पोरेशंस के पीछे भागने की तुलना में और कॉपरेटिव्स के साथ और कॉमन अप्रोच के साथ जाना चाहिए, और ग्राम सभा और सभा जो होती है उनको पावर देनी चाहिए। और we need collective partnership of every section of the people, then India will finish its century of independence as a nation, है ना। Okay, sorry sorry then India will finish its century. तो मतलब ये बताना चाह रहा है कि जब हम सौ साल को कंप्लीट करेंगे, अभी सेवेंटी फाइव ईयर्स हो चुके हैं तो इंडिपेंडेंस को, तो ऐसा होना चाहिए उस टाइम पे, ऐसा उनका मानना है, ऐसा ही सोच रहे हैं, ऐसा ही बता रहे हैं कि ऐसा करना चाहिए हमको, और गवर्नमेंट को भी इस चीज़ को इंश्योर करना चाहिए, लोगों को भी ऐसा ही करना चाहिए ना, और उसमें पार्टिसिपेशन लेना चाहिए। That has achieve genuine well being, तो मतलब जेन्युइन वेल बीइंग को अचीव करना, ठीक है, ये हमारा मोटिव होना चाहिए जब हम सौवा स्वतंत्रता दिवस या सौ साल हमारी स्वतंत्रता को जब हो जाएंगे, सौवा नहीं सौ साल जब हमारी स्वतंत्रता को हो जाएंगे ऐसा बोल सकते हैं, तब तक हमको ये सब चीज़ अब इंश्योर कर ली नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से काफ़ी होलिस्टिक तरीके से इन्होंने ये पूरी बात अपनी रखी है और बताया है कि मेयरली केवल फिगर्स के पीछे भागना, जीडीपी के फिगर्स के पीछे भागना, जीडीपी के साथ इतना ज़्यादा अटैचमेंट होना पॉलिटिशियंस का, इकोनॉमिस्ट का, और अपने एजेंडा के अंदर हमेशा जीडीपी को अपर हैंड पे रखना, this is not right kind of approach. आपको एनवायरनमेंट को भी समझना होगा, ठीक है, और एनवायरनमेंट की तरफ सेंसिटिव रहते हुए एक ऐसी हमें होलिस्टिक अप्रोच अपनानी होगी जिसमें कि हम एनवायरनमेंट फ्रेंडली होते हुए काम कर सके और डेवलपमेंट कर सके एनवायरनमेंट फ्रेंडली रहते हुए, और एक वेल बैलेंस वे में सारी चीज़ें हों, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ों की रिक्वायरमेंट है। तो काफ़ी अच्छा इन्होंने एडिटोरियल यहाँ पे लिखा है। तो इसके साथ हमारा आज का डीएनए और एडिटोरियल एनालिसिस फिनिश होता है। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसी तरीके के इंटरेस्टिंग जो एनालिसिस के साथ हम आगे भी मिलते रहेंगे। सुनने के लिए धन्यवाद। Thank you for listening me.